नमस्कार दोस्तों, Bhawna's Diary में आपका बहुत स्वागत है। चावल के पापड़ बच्चों को और बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो आज हम बना रहे हैं चावल के पापड़ बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से। बहुत थोड़े से चावल से आप बना सकते हैं बहुत सारा पापड़ और ये बहुत ही आसान तरीका है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है एक गिलास चावल। चावल को हम पानी डालकर अच्छे से दो से तीन बार धो लेंगे और इसे भीगने के लिए एक से दो घंटा रख देंगे। चावल जब भीग जाए तो इसे हम मिक्सी में इस तरह से बिल्कुल इसका घोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल बारीक पेस्ट मैंने बना लिया है। यहाँ चावल का जो ये घोल तैयार हुआ है उससे मैंने डबल पानी डाल दिया है। देखिए ये पानी और चावल अच्छे से मिक्स कर दिया। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ नमक और ये है काला जीरा या कलौंजी। इसे ऐसे हाथ के बीच में मसल के मैंने डाल दिया और ये मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर। इसमें मैंने किसी भी तरह का सोडा इस्तेमाल नहीं किया है। तो अब इस घोल को हम गैस पे चढ़ा देंगे और इसे धीरे धीरे लगातार चलाते रहेंगे धीमी आंच पर। याद रखिए एक सेकंड के लिए भी इसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये तुरंत नीचे चिपकने लगता है। तो इसे लगातार चलाते हुए हम ऐसे पका लेंगे। धीरे धीरे इसका पानी भाप बनकर उड़ जाएगा और ये ऐसे डो की तरह तैयार हो जाएगा। तो जब ये ऐसे ऐसे टाइट हो जाए तो इसे हम ढक कर गैस बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए रेस्ट रखने देंगे। और उसके बाद ये देखिए अब हम इसे मसल कर अच्छे से गूंदेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। इसे बहुत अच्छे से आटे की तरह गूंद लेना है। हाथ में हम थोड़ा थोड़ा पानी लगा लेंगे ताकि ये चावल हमारे हाथ में चिपके नहीं। हाथों से मसलने के बाद हम इसे ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में शेप दे देंगे और सारे आटे को ऐसे तैयार कर लेंगे। इसे हमें एक बार फिर से स्टीम करना है। तो यहाँ हम बनाते हैं अपना एक स्टीमर। यहाँ एक बड़े से भगोने में मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है। इसके अंदर मैं रख रही हूँ एक ढक्कन और उसके ऊपर मैं सेट कर रही हूँ एक थाली। ये एक जुगाड़ है स्टीम करने का। तो यहाँ अब हम डाल देंगे अपना ये डो जो हमने ऐसे लंबे रोल्स में शेप करके रखा था। इन सभी को मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप अपने स्टीमर में इसे स्टीम कर सकते हैं। तो ये देखिए अब ये स्टीम हो रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से नीचे से भाप निकल रहा है और इसे करीब पंद्रह मिनट तक कम आंच पर अच्छे से स्टीम करना है। और ये देखिए आप कितना बिल्कुल इसका टेक्सचर ही चेंज हो गया है। तो ये पकने के बाद ये ऐसा तैयार हो गया है। ये थोड़ा ठंडा होने के बाद अब मैं इसे फिर से हाथ से मसल मसल के इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लूँगी, जिससे हम आगे पापड़ बनाएँगे। ये पापड़ राजस्थान में इसे खजला भी बोलते हैं, चावल का पापड़ है ये, और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट और बहुत नरम बन के तैयार होते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी लोइयाँ बना ली हैं। इसे हाथ से मैं थोड़ा राउंड करके चिकना कर देती हूँ। इसे हम ऐसे बेलन से बेल लेंगे छोटे छोटे पापड़ के आकार में। इसे बेलने का ये एक तरीका है। अब एक और तरीका मैं दिखाती हूँ। यहाँ मैंने एक छोटा सा प्लेट लिया है और उसे मैंने बस दबा दिया और ये देखिए छोटे छोटे पापड़ बिल्कुल गोल आकार के बन के तैयार हो जाते हैं। या फिर अगर आपके पास रोटी मेकर है तो आप उससे भी ये छोटे छोटे पापड़ बना सकते हैं। और सारे पापड़ बनाकर हम इसे ऐसे किसी भी सूती कपड़े में धूप में सुखाएँगे। इसे तेज़ कड़कती धूप में सुखाइए तो ये एक से दो दिन में ये पापड़ सूख कर बिल्कुल तैयार हो जाता है। इसे आप अलग अलग फ्लेवर में भी बना सकते हैं, जैसे कि टमाटर पीस कर अगर आप आटे में मिला दें या हरी मिर्च पीस कर मिला दें तो वो एक अलग टाइप का पापड़ बनकर तैयार होगा। तो लीजिए दोस्तों, ये पापड़ बनकर बिल्कुल तैयार है, बिना सोडा, बिना किसी बेकिंग पाउडर के ये कितना फ्लफ़ी और क्रंची बन के तैयार हुआ है। और जैसे ही आप इसे मुँह में डालेंगे, ये बिल्कुल मुँह में घुल जाता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Take care, bye bye.